राजस्थान विधानसभा चुनाव के बाद ई वी एम में बंद एक सौ निन्यानवे उम्मीदवारों की किस्मत का फैसला आगामी तीन दिसंबर को होगा, जब ई वी एम में बंद जनता के वोटों की गिनती शुरू होगी। मुख्य निर्वाचन अधिकारी प्रवीण गुप्ता ने बताया कि मतगणना दलों के लिए सभी जिला निर्वाचन अधिकारियों, उप जिला निर्वाचन अधिकारियों, रिटर्निंग अधिकारियों, अतिरिक्त रिटर्निंग अधिकारियों व I T staff को बुधवार को ऑनलाइन प्रशिक्षण दिया जाएगा। तीन दिसंबर को सुबह आठ बजे से सभी केंद्रों पर पोस्टल बैलेट और साढ़े आठ बजे से ई वी एम के माध्यम से मतगणना आरंभ हो जाएगी। उन्होंने बताया कि जयपुर, जोधपुर व नागौर में दो दो केंद्रों पर और शेष तीस निर्वाचन जिलों में एक एक केंद्र पर वोटों की गिनती की जाएगी और इस तरह एक सौ निन्यानवे विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों के लिए छत्तीस केंद्रों पर मतगणना की जाएगी। मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने यह भी बताया कि बुधवार दोपहर बारह से एक बजे तक E T P B M S मतगणना, दोपहर एक से ढाई बजे तक पोस्टल बैलेट काउंटिंग एवं तीन बजे से शाम पांच बजे तक ई वी एम मतगणना को लेकर प्रशिक्षण दिया जाएगा। उन्होंने बताया कि जयपुर के खेतान पॉलिटेक्निक कॉलेज में अंतर जिला पोस्टल बैलेट केंद्र का निरीक्षण किया गया। इस दौरान उन्होंने डाक मतपत्रों की गणना के लिए की जा रही तैयारियों को भी देखा और साथ ही आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए, साथ ही सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम भी। मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने कहा कि मतगणना स्थल और उसके आसपास के क्षेत्र में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। मतगणना स्थल पर प्रवेश के लिए त्रिस्तरीय सुरक्षा की व्यवस्था की गई है ताकि मतगणना स्थल पर किसी भी तरह का कोई व्यवधान न होने पाए। उन्होंने कहा कि यह भी सुनिश्चित किया जाएगा कि आयोग के निर्देशों की पालना करते हुए परिणाम बिना किसी त्रुटि एवं देरी के समय रहते घोषित किए जाएं। मैंडेटरी वेरिफिकेशन पद्धति लागू होगी। मतगणना में पूर्ण निष्पक्षता बनी रहे, इसके लिए भारत निर्वाचन आयोग द्वारा अपनाई जा रही मैंडेटरी वेरिफिकेशन पद्धति को भी लागू किया जाएगा। इसमें संपूर्ण मतगणना के बाद प्रत्येक विधानसभा के मतदान केंद्रों से लॉटरी से पांच पांच वी वी पैट का चयन कर उसकी पर्चियों की गणना कर ई वी एम से प्राप्त मतों से मिलान किया जाएगा। E P B P M S मतपत्र को लेकर दिए गए आवश्यक निर्देश, रिटर्निंग ऑफिसर, पर्यवेक्षकों की निगरानी और उम्मीदवार या उनके एजेंटों के समक्ष वी वी पैट मशीन से निकली पर्चियों की मतगणना और मिलान होगा। आपको बता दें कि सेवानियोजित मतदाताओं के लिए electronic postal ballot paper management system से जारी किए गए मतपत्र तीन दिसंबर दो हज़ार तेईस को सुबह आठ बजे से पहले मतगणना केंद्रों तक आवश्यक रूप से पहुंच जाने चाहिए।